आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Ganeshayyy world के इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में हम 12th chemistry के अंदर जो आपकी 12th chemistry चल रही है, एमीन वाला जो हमारा चैप्टर चल रहा है, इस एमीन वाले चैप्टर में आज हम पढ़ेंगे एथिल एमीन और एनिलीन में अंतर। और इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन होगा प्राथमिक एमीन, द्वितीय एमीन एवं तृतीय एमीन में अंतर। तो ये दो क्वेश्चन आज की वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे, तो आप समझिए, देखिएगा। तो पहला दोस्तों हमारा क्वेश्चन है एथिल एमीन और एनिलीन में अंतर। पहला हमारा क्वेश्चन है एथिल एमीन और जो आपका एनिलीन है इसमें अंतर स्पष्ट करना है। तो एथिल एमीन आप जानते हो और एनिलीन भी क्या जानते हो, है ना। एथिल एमीन क्या होता है, C two H five N H two, और एनिलीन क्या होता है, रिंग के ऊपर एन एच टू। ठीक है, चलो अब पहले हम गुणों के आधार पर अंतर स्पष्ट करेंगे। तो पहला हमारा गुण है विलेयता। क्या है? विलेयता। अगर विलेयता की बात करें तो एथिल एमीन जो है ना वो जल में विलय होता है, एथिल एमीन जल में विलय है। बट एनिलीन की बात करें तो ये जल में अविलेय है। ठीक है ना। तो विलेयता की अगर बात करें तो जो है ना एथिल एमीन जल में विलय होता है, बट एनिलीन जल में अविलेय होता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा पॉइंट गंध। अब गंध की बात करें तो जो आपका एथिल एमीन है इसकी अमोनिया के जैसी गंध आती है। किसके जैसी गंध आती है भाई? अमोनिया के समान गंध आती है। जैसे अमोनिया की आती है तीक्ष्ण गंध, उसी प्रकार आपकी किसकी आती है, एथिल एमीन की। अब बोलो सर हमें तो अमोनिया की गंध पता नहीं, तो मेरे भाई अमोनिया की तीक्ष्ण गंध आती है, तो एथिल एमीन की भी कैसी होती है, तीक्ष्ण होती है। ठीक है, चलो, और इसकी अमोनिया से भिन्न होती है, अमोनिया से अलग गंध इसकी आती है। तो बस अंतर आपका इतना ही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट है लिटमस के प्रति व्यवहार। तो एथिल एमीन क्या करता है, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, मतलब ये क्षारीय होता है। जो एथिल एमीन होता है वो लाल लिटमस पेपर को क्या कर देता है, नीला कर देता है, मतलब ये कैसा होता है, क्षारीय। बट एलिन, एनिलीन की बात करें तो ये लिटमस के प्रति कोई व्यवहार नहीं दिखाता ना, मतलब ये ऐसा कहें अब इसका कोई व्यवहार नहीं दिखाता तो मतलब ये अम्लीय भी नहीं है और क्षारीय भी नहीं है, तो लगभग ये उदासीन प्रकृति का एनिलीन होता है। ठीक है ना, चलो ध्यान रखना, क्षारीय गुण तो इसमें होता है लेकिन बहुत कम होता है, बहुत कम होता है। ठीक है, तो बहुत कम क्षारीय गुण होता है, इसलिए कोई प्रभाव ये नहीं दिखाता। बट ये क्या करता है, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता, मतलब ये सिद्ध होता है कि ये क्षारीय है। नेक्स्ट है एन ए एन ओ टू, ठीक है, प्लस एच सी एल से क्रिया। ठीक है, यहाँ पर ये बोला है N A N O two plus H C L के साथ क्रिया। तो मेरे भाई ये डाई एजोटीकरण अभिक्रिया मैंने आपको समझाई थी। जो डाई एजोटीकरण अभिक्रिया है उसमें हम क्या करते हैं, एन ए एन ओ टू और एच सी एल से ही क्रिया हम कराते हैं। ठीक है, तो जब हम इसकी N A N O two plus H C L से क्रिया कराते हैं तो इसमें क्या होता है, एथिल एमीन जो है ना एथिल एल्कोहल बनाता है। जो एथिल एमीन है वो क्या बनाता है, एथिल एल्कोहल, ठीक है। और एनिलीन की बात करें तो जब एनिलीन की डाइएजोटीकरण अभिक्रिया की जाती है तो इसमें फिनॉल बनता है। क्या बनता है, फिनॉल बनता है, ठीक है। इस विशेष चीज़ को आप याद रखना, तो ये इंपॉर्टेंट अंतर है, अंतर है एथिल एमीन और एनिलीन में, तो आप इसको कंप्लीट कर लेना, ठीक है ना। चलो अगले अंतर पे हम बात करते हैं दोस्तों। अगला हमारा अंतर जो है ना, वो हमारा अंतर क्या है, वो हमारा है जो है ना प्राथमिक एमीन, द्वितीय एमीन और तृतीय एमीन में अंतर, ठीक है ना। चलो तो यहाँ पर चाहे तो आप पहला पॉइंट आप कवर ना करें, क्योंकि हमने आपको छः पॉइंट यहाँ पर दिखाए हैं, तो छः पॉइंट आपके ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। इसलिए आपका क्या करना है कि आप चाहो तो इस वाले जो पॉइंट है आपका पहला पॉइंट, इस पर ध्यान ना दें तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। चलो तो प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय परीक्षण के आधार पर कर रहे हैं, तो पहला अंतर आप मान लेना कार्बिल एमीन परीक्षण, ठीक है। तो जब प्रा, प्राथमिक एमीन, देखो आपको पता है कार्बिल एमीन अभिक्रिया, आपने सुना होगा कार्बिल एमीन अभिक्रिया। तो कार्बिल एमीन जो अभिक्रिया है वो आपका प्राथमिक एमीन देता है, और प्राथमिक एमीन कार्बिल एमीन अभिक्रिया देता है तो क्या बनता है, तो आइसोसाइनाइड की दुर्गंध आती है, मतलब एक आइसोसाइनाइड बनता है, फेनिल आइसोसाइनाइड बनता है, बनता है ना, ठीक है। तो यहाँ पर कार्बिल एमीन अभिक्रिया, तो यहाँ पर लिख देना आइसोसाइनाइड की दुर्गंध आती है। यहाँ पर द्वितीय एमीन देता ही नहीं तो कोई क्रिया नहीं, तृतीय एमीन भी नहीं देता तो कोई क्रिया नहीं होती, ठीक है। नेक्स्ट है मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया, आपने पढ़ी है, मैंने पढ़ाई है मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया। तो इसमें क्या बनता है, एल्किल आइसोथायोसाइनेट बनता है, ठीक है। आप चाहो तो इसमें लिख सकते हो डाई थायोकार्बनिल अम्ल बनता है, चाहे तो आप लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, डाई थायोकार्बनिल अम्ल बनता है और इसमें कोई क्रिया नहीं होती मस्टर्ड अभिक्रिया में, ठीक है। चलो नेक्स्ट है हमारी एल्किल क्लोराइड से क्रिया। एल्किल क्लोराइड मतलब एल्किल क्लोराइड मतलब एसिड क्लोराइड बोला है यहाँ पर, ठीक है, एसिड क्लोराइड बोला है यहाँ पर, तो एसिड क्लोराइड से क्रिया, एसिड क्लोराइड मतलब acetyl chloride, C H three C O C L, ये आपका एसिटिल क्लोराइड होता है, है ना। तो इसमें क्या होता है, एसिटिल व्युत्पन्न होता है, इसमें एसिटिल व्युत्पन्न बनता है और इसमें कोई क्रिया नहीं होती, मतलब इन दोनों में एसिटिल बनता है बट इनमें कोई क्रिया नहीं होती। नेक्स्ट है हमारा एल्किल हैलाइड से क्रिया, तो एल्किल हैलाइड से क्रिया कराएंगे तो प्राथमिक एमीन द्वितीय बनाएगा, द्वितीय वाला तृतीय बनाएगा और तृतीय क्या बनाएगा, चतुष्क अमोनियम हैलाइड, चतुष्क अमोनियम हैलाइड, ठीक है ना। नेक्स्ट है हिंसबर्ग परीक्षण। तो हिंसबर्ग अगर परीक्षण की बात करें तो देखो हिंसबर्ग परीक्षण मैंने अभी आपको कराया नहीं है, मैं आपकी जो कल की वीडियो होगी उसमें हिंसबर्ग आपका परीक्षण मैं कराऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मोनो एल्किल सल्फोनामाइड बनता है, ठीक है, मोनो एल्किल सल्फोनाइड बनता है और डाई एल्किल सल्फोनामाइड बनता है और तृतीय एमीन की कोई क्रिया नहीं होती। तो ऐसे करके आपको प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय एमीन में ये अंतर स्पष्ट कर लेना, ठीक है। तो आज का जो वीडियो था बहुत छोटा था, ठीक है, बट I hope आप इन सबको कंप्लीट कर लेंगे।
नहीं होगी दिक्कत, ठीक है। तो जल्दी से एक बार दिल से लाइक कर लो वीडियो को, ठीक है। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है ना। चलो तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।